आज हम लोग सेब का हलवा बनाएंगे। बहुत आसानी से और जल्दी में ये बन जाता है। आज से 18 साल पहले हमने ये रेसिपी बनाई थी, जब तो यूट्यूब का ज़माना भी नहीं था। बस मुझे नई चीज़ बनाने का शौक़ था तो हम बनाते थे। तो वही आज हमने कहा कि सेब का आज हलवा बनाते हैं, मौसम भी अच्छा है तो गरम गरम खाने में अच्छा लगेगा। तो ये देखिए हमने चार सेब ले लिया, उसको रफली धो लिया। सेब रफली है बिल्कुल, बहुत महंगा लेने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली ले लें। सेब का सीज़न भी है, आसानी से सेब मिल रहा है। चारों को इस तरीके से छील के धो लेंगे, धोकर इस तरीके से इसे कटिंग कर लेंगे। चार पीस पहले कर लेंगे। एक एक करके सबको काट लें। फिर इसके बीच में से जो गंदगी है वो इसको निकाल दें। ये देखिए इस तरीके से, बस इस तरीके से सफाई हो गई इसकी। एक एक करके ये सबको साफ़ कर लिया। अब फ्राई पैन में ही एक एक करके सबको इस तरीके से रफली काट लें, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला, दरमियानी हो। मोटा भी कट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें एक गिलास पानी डालकर हम इसे उबाल लेंगे। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको बिल्कुल नई रेसिपी देखने को मिलेगी। देखिए सब कट चुका। अब ये बस ये एक कप पानी डालकर इसे हाई फ्लेम पर उबालेंगे। ये देखिए हाई फ्लेम कर दें। अब इसे हाई फ्लेम जब तक रखेंगे जब तक एक उबाल ना आ जाए। ये देखिए एक उबाल आ जाएगा तो हम इसे लो फ्लेम कर देंगे। एक उबाल आ चुका है, अब इसे लो फ्लेम कर देंगे। ये देखिए हाई फ्लेम है, इसे लो फ्लेम कर दें। अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में पक जाएगा। ये देखिए 10 मिनट हो चुका। देखिए कितनी आसानी से गल गया है, मैश हो रहा है। इस तरीके से इसको सबको खूब अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे, गुठली ना हो। बहुत ही नरम है। इसे मिक्सी जार में रखकर कभी ना पीसें, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। ये देखिए कितनी आसानी से हो रहा है, कोई भी कर सकता है।
बस सबको थोड़ा थोड़ा इस तरीके से करके मैश कर लें। अब हाई फ्लेम पर इसे, इसका ये जो पानी है इसे सुखा लेंगे। हाई फ्लेम पर इसे सुखाएँ इस तरीके से। अब इसमें एक कप दूध डाल देंगे, नॉर्मली दूध हो। फिर खूब चलाते रहेंगे, बराबर से चलाते रहें, बिल्कुल छोड़े नहीं, नहीं तो हो सके नीचे ये चिप चिपकेगा तो फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। हाई फ्लेम पर भून लेंगे। अब ये इधर तीन इलायची हमने लिया है, उसका बीज निकाल लेंगे और इसको बेलन से क्रश कर लेंगे। आप पिसा हुआ भी डाल सकते हैं, मुझे क्रश किया हुआ ज़्यादा पसंद है तो इसलिए ताज़ा क्रश करके ही डालते हैं। एक एक करके सब बीज को निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसे बेलन से सिर्फ क्रश कर लेना। ये देखिए क्रश हो चुका। अब इसे साइड कर देंगे। अब ये देखिए दूध वाला जो सूख रहा था वो अब बिल्कुल सही हो गया। अब इसमें चीनी डालेंगे। ये देखिए एक एक कटोरी चीनी है ये। अगर इसको इसको देख लें पहले, ये जो पल्प है कटोरी से नाप के देख लें, ये मेरे अंदाज से ये दो कप होगा। तो हमने एक कप चीनी डाल दिया इसमें, इसलिए कि सेब थोड़ा सा खट्टा होगा, हो सकता है, हमने चखा तो नहीं था। ये फॉर्चून का तेल है, ये थोड़ा सा डाल देंगे। अगर आपके पास घी है तो दो चम्मच घी डाल देंगे। दो चम्मच फॉर्चून का तेल है ये। अब इसे मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। तेल और चीनी हमने दोनों साथ में डाल दिया। ये देखिए हमने पाँच मिनट भूना है, ऐसा है ये। हलवे की शक्ल दिखने लगी इसकी। अब इसे पाँच मिनट और भूनेंगे। ये देखिए पाँच मिनट बाद ये अब बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। अगर आपके घर में सबको ड्राई फ्रूट पसंद है, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल दें, कम पसंद है तो कम डालें। अगर सबको मीठा पसंद है तो आप आधा कप डालें चीनी। ये क्रश किया हुआ इलायची हमने डाल दिया, बस इतनी खुशबू काफ़ी है इसके लिए।
अब सबको डिश आउट कर लेंगे। ये देखिए, बनकर कितना अच्छा तैयार हुआ है। टेस्ट भी बहुत लाजवाब था इसका। अब इस तरीके से ड्राई फ्रूट से आप सजा लें जैसे भी चाहें। हमने इस तरीके से सजाया है इसको। ये देखिए, थोड़ा सा ये डाल दें बीच में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.